जय श्रीमन नारायण। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को वट सावित्री व्रत कब करना है, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, महत्व, उपाय और पौराणिक कथा, ये सब कुछ बताऊंगी। इसलिए आप लोग मेरे वीडियो में अंत तक बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें और ध्यान से सुनें। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें। वट सावित्री व्रत 19 मई 2023 को रखा जाएगा। इस दिन सुहागिनें पति की लंबी उम्र, सुहाग की रक्षा के लिए सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक व्रत रखती हैं। ऐसा कहा जाता है कि वट सावित्री का व्रत करवा चौथ जितना ही फलदायी होता है। इस साल वट सावित्री व्रत के दिन कुछ खास संयोग बन रहे हैं जो इस दिन का महत्व तो गुना कर रहे हैं। वट सावित्री व्रत ज्येष्ठ मास की अमावस्या पे रखा जाता है। इस वर्ष अमावस्या तिथि 18 मई की रात को नौ बजकर बयालीस मिनट पर लगेगी और समापन 19 मई की रात में नौ बजकर बाईस मिनट पर होगा। वट सावित्री व्रत में वट वृक्ष यानी बरगद के पेड़ की पूजा का विधान है। इस दिन सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट से सुबह दस बजकर बयालीस मिनट तक पूजा का शुभ मुहूर्त है। वट सावित्री व्रत 2023 में तीन शुभ योग लग रहे हैं। पहला शोभन योग वट सावित्री व्रत पर 18 मई 2023 को रात सात बजकर सैंतीस मिनट से 19 मई 2023 को शाम सात बजकर सत्रह मिनट तक शोभन योग लगेगा। शोभन योग को बहुत ही शुभ माना गया है। इस योग में पूजन करने से व्यक्ति का आकर्षण बढ़ता है और वैवाहिक जीवन में खुशियों का आगमन होता है। गज केसरी योग वट सावित्री अमावस्या के दिन चंद्रमा गुरु के साथ मेष राशि में होंगे। इससे गज केसरी योग बनेगा। इस योग में पूजा और शुभ काम करने से साधक हाथी जैसा बल और लक्ष्मी जी का आशीर्वाद पाता है। शश राजयोग इस दिन शनि जयंती भी है और वट सावित्री व्रत वाले दिन शनि अपनी राशि कुंभ में विराजमान होंगे, जिससे शश राजयोग का निर्माण होगा। शश राजयोग समाज में मान सम्मान और आयु में वृद्धि दिलाता है। अब मैं आप लोगों को वट सावित्री व्रत के उपाय के बारे में बता देती हूँ। वट सावित्री व्रत के दिन जो व्रती बरगद का पौधा लगाता है उसका वैवाहिक जीवन कभी तनाव में नहीं रहता है। आर्थिक समस्याएं खत्म हो जाती हैं और पति को दीर्घायु का वरदान मिलता है। वट सावित्री व्रत सुहागिनों का पर्व है। कहते हैं सुहाग की सामग्री का दान करने से पति की आयु में वृद्धि होती है। ऐसे में इस दिन चूड़ी, बिंदी, मेहंदी, कुमकुम, हल्दी का दान सुहागिन महिलाएं अवश्य करें और वट वृक्ष पेड़ की थोड़ी सी जड़ को पीले कपड़े में बांधकर अपने पास सुरक्षित रखें। इससे धन लाभ तो होगा ही, पारिवारिक जीवन में कभी भी संकट नहीं आएगा। अब मैं आप लोगों को वट सावित्री व्रत पूजा में काम आने वाली सामग्री का लिस्ट बता देती हूँ। कच्चा सूत या धागा, बांस का पंखा, लाल रंग का कपड़ा, लाल रंग का कलावा, बरगद का फल, धूप, मिट्टी का दिया, फल, फूल, रोली, सिंदूर, अक्षत, सुहाग की सामग्री, भीगे चने, मिठाई, घर में बने हुए पकवान, जल से भरा कलश, खरबूजा, चावल के आटे का ऐपन, हल्दी मिलाकर बना लें। वट सावित्री का व्रत करने वाली सुहागिन महिलाएं सुबह सवेरे उठकर स्नान ध्यान से निवृत्त हो जाएं और साफ वस्त्र धारण कर लें, साथ सोलह श्रृंगार कर लें। इसके बाद शुभ मुहूर्त में वट वृक्ष की पूजा करें। पूजा के दौरान धूप और दीप जलाएं। घर के बने व्यंजनों का भोग लगाएं। बरगद के वृक्ष में हल्दी, सिंदूर, अक्षत, चना, सब कुछ, खरबूजा, सब सामान अर्पित करें। बरगद के पेड़ में चावल के आटे का ऐपन का छाप लगाएं और इसके बाद पंखे पर भी लगाएं। इसके बाद उस पर सिंदूर का टीका लगाएं। वट सावित्री के दिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र की कामना के साथ बरगद के पेड़ के चारों तरफ ग्यारह, इक्कीस या फिर एक सौ आठ परिक्रमा लगाएं। इसके बाद उसके चारों ओर कलावे को लपेटें और आने पर एक चना जरूर चढ़ाएं। इस दिन भीगे हुए चने खाने की भी परंपरा है। कहा जाता है कि इस दिन ग्यारह भीगे हुए चने बिना चबाए खाए जाते हैं। उसी को खाकर व्रत का समापन होता है। फिर बांस के पंखे से वट वृक्ष को हवा करें। इसके बाद बरगद के एक पत्ते को अपने बालों में लगाएं। अब धागे को पेड़ में लपेटते हुए जितना संभव हो सके आठ, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन या एक सौ आठ बार बरगद के पेड़ की परिक्रमा करें। इसके बाद घर आकर उसी पंखे से अपने पति को हवा करें और उनका आशीर्वाद लें। फिर प्रसाद में चढ़े फल, चना आदि ग्रहण करने के बाद शाम के वक्त मीठा भोजन करें। जय श्रीमन नारायण। अगर आपको मेरी यह जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट में जय श्रीमन नारायण जरूर लिखें।